तो आज के वीडियो हम लोग पढ़ने वाले हैं M L Aggarwal class nine के चैप्टर थ्री के एक्सरसाइज 3.1 का सॉल्यूशन। तो एक्सरसाइज 3.1 शुरू करने से पहले हम लोग पहले कुछ आइडेंटिटीज़ को डिस्कस कर लेंगे और देन अपने एक्सरसाइज को हम आगे स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले जो हमारे पास पहला आइडेंटिटी है, वह जो पहला आइडेंटिटी आपको यहाँ पढ़ना है वो है ए प्लस बी का होल स्क्वायर। देखिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, ये इसके बराबर होता है A square plus two A B plus B square. तो पहला आइडेंटिटी हमें यही पढ़ना है, इसको यूज करके हमें क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है। देन जो सेकेंड आइडेंटिटी है ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ये आपका एक्सपेंशन है। इसका क्या होता है कि A square minus two A B plus B square, इसे हमें याद रखना है, ठीक है। तो पहले हम इन दोनों के बारे में ही जानेंगे और इनको यूज़ करके कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं उनको पहले हम लोग सॉल्व करेंगे। जो आपका एक्सरसाइज 3.1 है उसमें question number one, two and three इन्हीं आइडेंटिटीज़ को यूज़ करके सॉल्व किया गया है, ठीक है। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन का जो पहला पार्ट हमें दिया गया है कि two x plus seven y का होल स्क्वायर, हमें इसे हमें इसे सॉल्व करना है। तो मैंने अभी आपको फार्मूला क्या बताया है कि जब कभी भी ए प्लस बी का होल स्क्वायर कहीं पे दिया हो तो उसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, A square plus two A B plus B square. तो इसको यूज करके हम लोग पहले इसको एक्सपेंड करेंगे। तो यहाँ पे क्या है, ये ए के प्लेस पे टू एक्स है और बी के प्लेस पे सेवन वाई है। तो ये क्या हो जाएगा, टू एक्स का होल स्क्वायर प्लस में टू इंटू में ए यानी कि टू एक्स इंटू में बी यानी कि seven y plus seven y का होल स्क्वायर, ठीक है। तो हमने पहले इसको अभी क्या कर लिया है कि अभी हमने इसको एक्सपेंड कर लिया है। इसको थोड़ा सा हम लोग इस किनारे शिफ्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो अभी ये आ गया है A square plus two A B plus B square. तो हम लोग क्या करेंगे, जब टू इसका जब हम होल स्क्वायर करेंगे तो टू का स्क्वायर क्या होता है फोर एंड एक्स स्क्वायर हो जाएगा एक्स स्क्वायर, और ये क्या हो जाएगा टू टू जा four, four into seven twenty eight x y plus में सेवन का स्क्वायर क्या होता है फोर्टी नाइन वाई स्क्वायर। तो ये आपके क्वेश्चन नंबर वन का सॉल्यूशन था, क्वेश्चन नंबर वन के पार्ट वन का, ठीक है। देन क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट टू हमें दिया गया है, यहाँ दे रखा है कि वन अपॉन में one by two x plus two upon three y का वाई का होल स्क्वायर, ठीक है। तो इसे हमें सॉल्व करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सेम आइडेंटिटी अप्लाई करेंगे। तो पहले क्या करेंगे, वन अपॉन टू एक्स का होल स्क्वायर प्लस में टू इंटू में one upon two x into में three by two y plus three upon two y का होल स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा ये, तो ये आपका हो जाएगा वन का स्क्वायर वन, टू का स्क्वायर फोर एंड ये एक्स का होल स्क्वायर प्लस में टू और टू दोनों क्या होंगे आपस में कैंसिल हो जाएंगे। यहाँ क्या बचेगा, तो थ्री वन जा थ्री और नीचे क्या है टू और ये आपका एक्स और ये हो गया वाई, यानी two three upon two x y plus में थ्री का स्क्वायर नाइन और टू का स्क्वायर फोर वाई स्क्वायर। तो ये था क्वेश्चन नंबर वन के पार्ट सेकंड का सॉल्यूशन। देन नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर वन का, नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर टू। नेक्स्ट क्या है, तो क्वेश्चन नंबर टू। तो क्वेश्चन नंबर टू का जो पहला पार्ट हमें दिया गया है, ये क्या दिया है कि three x plus one upon two x का होल स्क्वायर। देखिए पहले जो भी क्वेश्चन है उसको पहले आप लोग खुद ही सॉल्व करने की कोशिश करें, अगर नहीं कर पा रहे हैं तो आप सॉल्यूशन को चेक करें, ठीक है। तो यहाँ क्वेश्चन में क्या लिखा है, ये x है, तो पहले आप इसको खुद ही सॉल्व करें। ये क्या है आपका a है और ये क्या है b है, तो क्या हो जाएगा a का square plus one upon two into में a into में वन अपॉन टू इंटू में b plus one by two x का होल स्क्वायर, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, तो थ्री एक्स का स्क्वायर क्या आ जाएगा आपका नाइन एक्स स्क्वायर प्लस में यहाँ एक्स और एक्स क्या होंगे कैंसिल कर लेंगे एक दूसरे को, बचे क्या ऊपर थ्री वन जा थ्री एंड थ्री वन जा थ्री, थ्री और नीचे क्या आ जाएगा टू टू जा फोर अपॉन में वन का स्क्वायर वन और फोर एक्स स्क्वायर। ये था क्वेश्चन नंबर टू के पार्ट वन का सॉल्यूशन। देन नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू का पार्ट सेकंड, जो कि हमें दे रखा है three x square y plus five z का होल स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे हमें ये दो पार्ट दिया है, three x square y plus five z का होल स्क्वायर, इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या करें कि यहाँ पे हमें ए दे रखा है ये और ये है बी, तो थ्री एक्स स्क्वायर वाई का होल स्क्वायर प्लस में टू इंटू में three x square y इंटू में five z plus five z का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, तो जब इसका हम स्क्वायर करेंगे थ्री का स्क्वायर होता है नाइन और एक्स स्क्वायर हो जाएगा एक्स का पावर फोर और ये वाई स्क्वायर, और यहाँ पे टू थ्री जा सिक्स और सिक्स फाइव जा थर्टी और ये एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर रहेगा, ये वाई इंटू में जेड प्लस में फाइव यानी ट्वेंटी फाइव जेड स्क्वायर। तो ये है आपके क्वेश्चन नंबर टू के पार्ट सेकेंड का सॉल्यूशन था। देन नेक्स्ट है आपका question number, then next question है आपका क्वेश्चन नंबर थ्री। थ्री में भी आपको दो पार्ट दिए गए हैं और यहाँ पे फार्मूला है वो चेंज हो गया। अब यहाँ पे क्या आ गया है कि यहाँ पे जो हमारा आइडेंटिटी आ रहा है वो क्या है, तो यहाँ पर आइडेंटिटी आ गई ए माइनस बी का होल स्क्वायर, जिसको हम लोग अभी पढ़े हैं a square minus two a b plus में बी स्क्वायर। तो हमें अब इसको यूज करके सॉल्व करना है, ठीक है। तो थ्री का पहला जो पार्ट दिया है हमें वो क्या दे रखा है कि three x minus one by two x का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे जो ए है वो क्या है, थ्री एक्स है और बी क्या है तो वन अपॉइंट टू एक्स। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा थ्री एक्स का होल स्क्वायर प्लस, सॉरी यहाँ पे क्या होगा ये प्लस नहीं, ये होगा आपका माइनस, माइनस में टू इंटू में three x into one by two x plus one upon two x का होल स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ क्या है, पहला जो है आपका थ्री एक्स, इसका क्या होगा नाइन एक्स स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ टू और टू एक दूसरे को कैंसिल कर लेंगे और एक्स वाला एक्स को कैंसिल करेगा, बचेगा क्या माइनस थ्री, और यहाँ वन का स्क्वायर वन होता है और टू का हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर। तो ये था क्वेश्चन नंबर थ्री के पार्ट वन का सॉल्यूशन। देन नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री का पार्ट सेकंड, और जो कि हमें दे रखा है one by two x minus three by two, क्या दे रखा है one by two x minus three upon two y, ये जो x है इसको थोड़ा सही कर लेंगे हम लोग, ये का whole square is equals to, ठीक है। तो ये क्या है कि यहाँ पे a हमें दे रखा है वन बाई टू एक्स, यानी कि वन अपॉन टू एक्स का whole square minus two into में one upon two x into में three upon two y plus में क्या होगा तो थ्री अपॉन टू वाई का होल स्क्वायर। देखिए ये एक्सपेंशन लिखना इंपॉर्टेंट है, अगर आप इतना सही से लिख लेते हैं तो आपसे हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन सही सॉल्व होगा, गलत होने का कोई चांस नहीं है, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या हो जाएगा ये तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये इसका हो जाएगा आपका one upon four x square minus two और टू एक दूसरे को कैंसिल कर लेंगे, तो यहाँ क्या बचेगा, तो यहाँ आएगा ये three upon two x y plus में थ्री का स्क्वायर नाइन और टू का स्क्वायर फोर वाई स्क्वायर, ठीक है। तो ये था क्वेश्चन नंबर थ्री के पार्ट सेकंड का सॉल्यूशन। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग आगे के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, तब तक के लिए थैंक यू। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपको इस चैनल पे क्लास नाइन्थ के सभी मैथ्स पढ़ाए जाएंगे। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें। Thank you.